हेलो दोस्तों, क्या हाल है आप सभी के? मैं उम्मीद करता हूँ आप सभी की तैयारी बहुत बढ़िया चल रही होगी। काफ़ी सारे एस्पिरेंट्स इस समय RRB NTPC और group d की एग्जाम डेट्स को लेकर परेशान है, लेकिन मेरा आपसे सजेशन ये रहेगा कि आप अपनी तैयारी में जुट जाओ, क्योंकि जिस भी दिन एग्जाम होगा उस दिन अल्टीमेटली हमारी तैयारी ही हमारे काम आएगी। काफ़ी सारे एस्पिरेंट्स को दिक्कत होती है जानने में कौन सी ऐसी किताबें जिसे हम फॉलो करके अपना स्कोर मैक्सिमाइज कर सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपके साथ कंप्लीट booklist शेयर करने वाला हूँ, जिसे आप फॉलो करके आप इजीली RRB ntpc और group d के एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको कुछ पैटर्न के बारे में याद दिला देता हूँ। जो first stage computer based test यानी जो टीयर वन या आप सी बी टी वन बोलते हैं जिसे, वो नब्बे मिनट का होता है, जिसमें सौ सवाल होते हैं, चालीस सवाल आते हैं जनरल अवेयरनेस के, तीस सवाल आते हैं मैथमेटिक्स के एंड तीस सवाल आते हैं आपके रीजनिंग के। इसमें वन थर्ड की नेगेटिव मार्किंग होती है। इसका सिलेबस आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, इसके बारे में अभी थोड़ी सी देर के बाद दोबारा बात करेंगे। अगर जो इसे क्लियर करता है वो देता है सेकंड स्टेज सीबीटी या टीयर टू आप उसे बोल सकते हो। ये भी नब्बे मिनट का होता है, लेकिन इसमें एक सौ बीस सवाल होते हैं, पचास सवाल होते हैं जनरल अवेयरनेस के, पैंतीस सवाल होते हैं मैथमेटिक्स के एंड पैंतीस सवाल होते हैं आपके रीजनिंग के। इसके अंदर भी निगेटिव मार्किंग होती है वन थर्ड की। सिलेबस आपको सामने दिख रहा है। सिलेबस क्यों दिखाया है इसका रीज़न मैं आपको अभी बताता हूँ। एक एक करके मैं आपको बताता हूँ आपको हर एक सेक्शन को कैसे डील करना है। स्टार्टिंग में करता हूँ मैथ्स से। मैथ्स में अगर आप सिलेबस देखेंगे तो आप कुछ पॉइंट यहाँ पे ध्यान से देख पाएंगे, कुछ छोटे छोटे सेट्स है जो बन रहे हैं जिससे अगर आप पहचान लेते हो आपके लिए बहुत बढ़िया रहेगा। जैसे कि नंबर सिस्टम है, नंबर सिस्टम के साथ डेसिमल्स है, फ्रैक्शन है, एलसीएम है, एचसीएफ है। ये पूरे पांचों चीज़ें ऐसी हैं जिसे आपको एक साथ एक गो में करना है, क्योंकि इन्हें एक साथ आप तैयार करते हो तो बहुत बढ़िया रहेगा। इसके अलावा ratio and proportion, percentage, compound interest, simple interest, ये चीज़ें आपको एक साथ करनी है। सबसे पहले ये वाले कुछ पोर्शन निपटाना, उसके बाद ही आप बाकी पोर्शंस पे आगे जाना। अगर मैं किताब की आपसे बात करता हूँ, तीन किताबें आपको सामने दिख रही हैं, जिसमें अगर आपके पास कोई सी भी एक किताब ऑलरेडी है, बाकी मत खरीदना जब तक वो पूरी ना हो। अगर मैं आपसे राकेश यादव सर की बात करता हूँ, बहुत बढ़िया किताब है और बेस्ट पार्ट इसके अंदर यह है कि इसमें टाइप वाइज क्वेश्चन गिवन है और अगर आप एसएससी लेवल की तैयारी करके जाते हैं ईजिली आप आरआरबी लेवल का तो एग्जाम निकल ही जाना चाहिए। टाइप वाइज आपको तैयारी करनी है अपने एग्जाम की और एक चीज़ का ध्यान देना है, हर एक टाइप के पूरे पूरे सवाल नहीं करने। ऐसा नहीं परसेंटेज लेके बैठ गए तो उसके तीन सौ सवाल कर रहे हैं, बिल्कुल भी नहीं। जितने टाइप है चार चार पाँच पाँच सवाल करो, आगे बढ़ो। अब इतना टाइम नहीं है कि हम पूरे दस हज़ार क्वेश्चन सॉल्व करें, प्रैक्टिकली इम्पॉसिबल है ये। अगर आपके पास आर एस अग्रवाल भी है तो आप इससे भी कर सकते हो, बहुत बढ़िया book है। और बस ये चीज़ का ध्यान देना है, सारे सवाल ना करते हुए जो जो डिफरेंट है सिर्फ आपको वो फॉलो करना है। अगर आपके पास ये दोनों ही किताबें नहीं हैं तो आप ये राजेश वर्मा की book भी ले सकते हो, फास्ट ट्रैक ऑब्जेक्टिव अरिथमेटिक। इसके अंदर जो ट्रिक्स आपको दे रखी हैं काफ़ी अच्छी हैं, इससे आप अपना टाइम बचा सकते हो एग्जाम में डायरेक्ट फार्मूला बेस्ड एप्लीकेशंस करके। अगर मैं आपसे जनरल अवेयरनेस की बात करता हूँ, सबसे कंफ्यूजिंग सेक्शन है, मैक्सिमम बच्चे इसी में परेशान होते हैं क्योंकि इसमें पता नहीं कहाँ से शुरू करें कहाँ ख़त्म करें। आप सबसे पहले साइंस से स्टार्ट करना।
साइंस के साथ आप करंट अफेयर्स करना, उसके बाद आप करना ज्योग्राफी एंड उससे फिर सीक्वेंस आगे बनाता जाएंगे। सबसे पहले साइंस करना और कहाँ से करना है इसके लिए कहीं मत भटकना। अगर आपके पास ऑलरेडी लूसेंट है, लूसेंट को अच्छे से कर लो, काम बन जाएगा, इससे ज़्यादा परेशान होने की बिल्कुल भी नीड नहीं है। स-, जैसे कुछ मैं आपसे टॉपिक्स की बात करता हूँ, पीरियोडिक टेबल हो गया, एसिड बेसिस हो गया। अगर बायो की मैं आपसे बात करता हूँ तो बायो के अंदर हार्मोन्स हो गए, विटामिन एंड डेफिशिएंसीज हो गई। अगर फिजिक्स है तो ग्रेविटेशन हो गया, ऑप्टिक्स हो गई। जो मेन मेन टॉपिक्स हैं सबसे पहले आपको इन्हें डिटेल में करना है, डेप्थ में थ्योरी करनी है, उसके बाद ही आपको इसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करने हैं। आप चाहो तो मनोहर पांडे भी ले सकते हो। इसमें बेस्ट पार्ट ये है कि अपडेटेड अगर आप इसका एडिशन लेते हैं तो इसमें आपको करंट अफेयर्स ओरिएंटेड डेटा मिल जाएगा जो कि आपके एग्जाम के लिए बेनिफिशियल होगा। अगर मैं आपसे बात करता हूँ रीजनिंग की, तो रीजनिंग में प्रीवियस ईयर पेपर्स का आपको काफ़ी सहारा लेना है और इसमें भी एक चीज़ का ध्यान रखना, जो ऐसा सवाल है जो आपको देख के नहीं बन रहा एक बार में, उसे स्किप कर देना, बिल्कुल भी सेल्फ रिस्पेक्ट पे उसे मत लेना। एग्जाम्पल देता हूँ मैं आपको सीरीज़ का। सीरीज़ के काफ़ी सवाल ऐसे होते हैं जो देखते ही नहीं बनते और उस पॉइंट पे क्या होता है, हम दो से तीन मिनट ख़राब कर देते हैं। तीन मिनट ख़राब होने के बाद हम उसे स्किप कर देते हैं, लेकिन तब तक वो तीन मिनट का नुकसान बहुत बड़ा होता है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि जो टाइम कंज्यूमिंग चीज़ें हैं उन्हें एंड में करना है, जो कंफ्यूजिंग चीज़ें हैं उन्हें भी आपको एंड में ही करना है। कुछ टॉपिक्स ऐसे हैं जैसे कि ब्लड रिलेशन है, डायरेक्शन सेंस है, सिलोजिज्म है, इनकी आपको एक साथ प्रैक्टिस करके जानी है बहुत बहुत। अगर सिलोजिज्म कर रहे हो तो काफ़ी सारे सवाल इसके एक साथ कम से कम बीस से तीस सवाल करो, जिससे कि आपको पता हो कि अब सो एंड सो टाइप्स ही पॉसिबल हैं, सारे मैंने इसके कर लिए हैं, that should be all. And उसके साथ साथ आप बाद में प्रैक्टिस करो जो प्रीवियस ईयर पेपर्स हैं, जिससे आप समझ पाओ कि आपके सवाल बन रहे हैं या फिर नहीं बन रहे हैं। अगर आप मुझसे किताब की पूछते हो तो अरिहंत की आप किताब ले सकते हो, और अगर आपके पास प्रीवियस ईयर है तो आप उससे भी प्रैक्टिस कर सकते हो। अब अगर मैं आपसे बात करता हूँ प्रैक्टिस कहाँ से करनी है, तो प्रैक्टिस के लिए ये किताब आपके सामने, अगर आपके पास अरिहंत की किताब है, जब तक ये पूरी ना हो जाए दूसरी किताब मत खरीदना। दोनों में से कोई सी भी एक किताब ले सकते हो, दोनों ही बहुत सही हैं। अगर आप चाहो बिल्कुल कंफ्यूज हो तो आप अरिहंत से स्टार्ट कर सकते हो। इसमें जो आपको एक्सप्लेनेशन दे रखी है जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चंस की और बाकी सभी चीज़ों की काफ़ी अच्छी दे रखी है। अब ये तैयारी तो हो गई, इसे टेस्ट कैसे करा जाएगा, इसका सॉल्यूशन है मॉक टेस्ट। मॉक टेस्ट में फ़ायदा ये है कि आप एक्चुअल में जज कर पाओगे क्या आप एक्चुअल में बढ़िया मार्क्स ला पा रहे हो, क्या पेपर पूरा हो पा रहा है, क्योंकि पढ़ते कितना भी रहो जब तक अपना टेस्ट नहीं होगा तब तक रियलिटी चेक नहीं होता। अलग अलग जगह से आप अलग अलग मॉक टेस्ट दे सकते हो। मेरा सजेशन ये होगा आप अलग अलग वेबसाइट्स पे जाके जो पहला मॉक टेस्ट होता है वो सबका फ्री होता है, तो थोड़ा सा स्मार्ट वर्क करेंगे, पहले तो सबके वो लगा लेंगे। आप unacademy के भी कर सकते हो, अलग अलग वेबसाइट से सबसे आप कर सकते हो।
इसके साथ साथ आपको जब जज आप कर पाओगे कि आपके कुछ टॉपिक्स वीक रह गए हैं, आप इसकी तैयारी unacademy Plus पे कर सकते हो, जिसके अंदर सभी मॉक टेस्ट के साथ सभी एजुकेटर्स के सभी कोर्सेज हैं रेलवे कैटेगरी के। आप बस unacademy Plus पे जाके अपना railway exams चूज़ करके अपना प्लान चूज़ करना। फाइनल पेमेंट के समय डिस्काउंट कोड मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ, आपको बस PMYT लिखना है बिना स्पेस के। जैसे ही आप PMYT लिखेंगे, रेफरल कोड की जगह डिस्काउंट कोड लगा देना, आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। एंड अपनी तैयारी पे आप अभी से लग जाओ। बस एक चीज़ का ध्यान देना, बिना स्पेस के आपको लिखना है PMYT। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आता है तो लाइक ज़रूर करा करो। All the very best, thank you so much, God bless you.